क्या आप एक Robotic Vacuum Cleaner लेने की सोच रहे हैं, पर ऑनलाइन और ऑफलाइन इतने सारे ऑप्शन देख के कंफ्यूज हो गए हैं कि मेरे लिए इनमें से कौन सा बेस्ट रहेगा? तो कोई बात नहीं, आपकी इस टेंशन का हल लेके आज हम आए हैं। हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है हमारे चैनल Product Review Hub में। और आज हम आपके लिए three best robotic vacuum cleaner लेके आए हैं और आपको उनको लेते टाइम कोई कंफ्यूजन ना हो, इसलिए हम आपको हमारे three best robotic vacuum cleaner के बीच कंपैरिजन बताएंगे और फिर बताएंगे हमारी Recommendation. तो हमारी इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना और इन सब के बाइंग लिंक भी आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। तो अगर आपको इनमें से कोई भी Robotic Vacuum Cleaner पसंद आता है तो हमारे दिए लिंक से ही परचेज करें, ताकि हमें इस चैनल को चलाने के लिए फाइनेंशियल हेल्प मिल सके और हम आपके लिए ऐसे ही कंपैरिजन वीडियो लाते रहें। तो चलिए अब बिना किसी देरी के शुरू करते हैं हमारी वीडियो। और हमारी लिस्ट में top three robotic vacuum cleaner है Eureka Forbes का Robo Vac N three in one robotic vacuum cleaner, ECOVACS का Deebot two in one robotic vacuum cleaner और ILIFE का S five robotic vacuum cleaner. तो चलिए अब हम कंपेयर करते हैं हमारे three best robotic vacuum cleaner को। तो सबसे पहले हम इन्हें कंपेयर करते हैं इनके टाइप के बेस पे। तो आपके तीनों ही Robotic Vacuum Cleaner एक Robotic Floor Cleaner है। और अगर मैं बात करूं वर्क की, तो आपका Eureka Forbes का ये robotic vacuum cleaner mopping sweeping के साथ डिसइंफेक्ट करता है आपके एरिया को with the help of dry suctioning and UV action. और अगर मैं बात करूं ECOVACS और ILIFE के Robotic Vacuum Cleaner की, तो ये आपका सिर्फ वैक्यूम और मॉपिंग करता है। और अगर मैं बात करूं सक्शनिंग पावर की, तो आपकी सबसे ज़्यादा सक्शनिंग पावर है ECOVACS के Deebot robotic vacuum cleaner की। इसकी सक्शनिंग पावर 2300 पास्कल है। वहीं आपकी Eureka Forbes की सक्शनिंग पावर 1200 पास्कल है और ILIFE के S five robotic vacuum cleaner की सक्शनिंग पावर 850 पास्कल है। और जितनी ज़्यादा आपकी ये सक्शनिंग पावर होती है, उतने अच्छे से ये डस्ट पार्टिकल को आपके घर से रिमूव करता है। और अगर मैं बात करूं मोड की, तो आपको Eureka Forbes में चार मोड देखने को मिलते हैं। इसमें आपको रैंडम क्लीनिंग मोड मिलता है, स्पॉट क्लीनिंग मोड मिलता है, एज क्लीनिंग मोड मिलता है और मिलता है एस शेप क्लीनिंग मोड। वहीं अगर मैं बात करूं ECOVACS के Deebot two in one robotic vacuum cleaner की, तो इसमें आपको सिर्फ दो मोड मिलते हैं। इसमें आपको एवरीडे क्लीनिंग मोड और डीप क्लीनिंग मोड मिलता है, जिसमें आपका ये Robotic Vacuum Cleaner एज को क्लीन करता है और फिर जिग जैग मोशन में क्लीन करता है आपके एरिया को। और अगर मैं बात करूं ILIFE के Robotic Vacuum Cleaner की, तो इसमें भी आपको चार मोड मिलते हैं। इसमें आपको auto cleaning mode, spot cleaning mode, maximum mode और एज क्लीनिंग मोड मिलता है। और अगर मैं बात करूं शेड्यूल मोड की, तो इस मोड की हेल्प से आप अपने Robotic Vacuum Cleaner में एक टाइम सेट कर सकते हैं हर दिन के लिए, जिसकी हेल्प से वो अपने आप क्लीनिंग स्टार्ट कर देगा बिना आपकी परमिशन के। और ये फीचर आपको Eureka Forbes और ILIFE के Robotic Vacuum Cleaner में मिलता है, पर ECOVACS के Robotic Vacuum Cleaner में आपको ये फीचर नहीं मिलता। और अगर मैं बात करूं WiFi के कनेक्टिविटी फीचर की, तो उसे बताने से पहले अगर आपको हमारी वीडियो यूज़फुल लग रही है तो please like, share and subscribe my channel and press bell icon, क्योंकि हम ऐसे ही कंपैरिजन वीडियो लाते रहते हैं। तो चलिए अब हम बात करते हैं WiFi के कनेक्टिविटी फीचर की। तो आपको WiFi का कनेक्टिविटी फीचर सिर्फ ECOVACS के Deebot two in one vacuum cleaner में मिल रहा है। Eureka Forbes और ILIFE के Robotic Vacuum Cleaner में आपको ये फीचर नहीं मिल रहा।
और अगर मैं बात करूँ गूगल असिस्टेंट और एलेक्सा के फीचर की, तो ये फीचर भी आपको सिर्फ ईवोवैक्स के Deebot robotic vacuum cleaner में मिल रहा है। Eureka Forbes और ILIFE के Robotic Vacuum Cleaner में आपको ये फीचर नहीं मिल रहा। और अगर मैं बात करूँ कंट्रोल मेथड की, तो आपका Eureka Forbes और ILIFE का robotic vacuum cleaner remote control है। वहीं आपको ECOVACS के Robotic Vacuum Cleaner को कंट्रोल करने के लिए ECOVACS की होम ऐप डाउनलोड करनी पड़ेगी। और आप इस Robotic Vacuum Cleaner को गूगल असिस्टेंट या फिर अलेक्सा की हेल्प से भी कंट्रोल कर सकते हैं। और अगर मैं बात करूं रन टाइम की, तो आपका ECOVACS का Robotic Vacuum Cleaner का रन टाइम सबसे ज़्यादा है। इसका रन टाइम 200 मिनट है। वहीं आपका Eureka Forbes का रन टाइम 90 मिनट है और ILIFE के Robotic Vacuum Cleaner का रन टाइम 110 मिनट है। और अगर मैं बात करूँ स्मार्ट सेंसर टेक्नोलॉजी की, तो इस टेक्नोलॉजी की हेल्प से आपका Robotic Vacuum Cleaner कोई भी ऑब्स्ट्रक्शन को डिटेक्ट कर देता है और आपके Robotic Vacuum Cleaner को स्टेयर से गिरने नहीं देता। और ये फीचर आपको इन तीनों ही Robotic Vacuum Cleaner में मिलता है। और अगर मैं बात करूँ ऑटो चार्जिंग के फीचर की, तो ये फीचर भी आपको इन तीनों ही Robotic Vacuum Cleaner में मिलता है। और अगर मैं बात करूँ चार्जिंग टाइम की, तो आपके तीनों ही Robotic Vacuum Cleaner चार्ज होने के लिए कम से कम चार से पाँच घंटे लेते हैं। और अगर मैं बात करूँ ये सारे Robotic Vacuum Cleaner किन किन सरफेस के लिए रिकमेंडेड है, तो आप इन तीनों ही Robotic Vacuum Cleaner से टाइल, कारपेट और वुडन फ्लोर्स क्लीन कर सकते हैं। और अगर मैं बात करूँ वेट की, तो आपका Eureka Forbes का ये वैक्यूम क्लीनर 3.23 केजी का है। वहीं आपका ECOVACS का ये Robotic Vacuum Cleaner 4.75 KG का है और ILIFE का ये Robotic Vacuum Cleaner आपका 3 केजी का है। और अगर मैं बात करूँ वारंटी की, तो आपको इन तीनों ही Robotic Vacuum Cleaner में वन ईयर की वारंटी मिल रही है। और अगर मैं बात करूँ प्राइस की, तो मैं आपको पहले ही बता दूँ इन सब के प्राइस चेंज होते रहते हैं, तो लेने से पहले एक बार डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक में जाके प्राइस ज़रूर चेक कर लें। पर इस टाइम आपको Eureka Forbes का ये Robotic Vacuum Cleaner अमेजोन पे nineteen thousand nine hundred ninety nine rupees में मिल जाएगा। ECOVACS का ये Robotic Vacuum Cleaner twenty six thousand nine hundred ninety rupees में मिल जाएगा और ILIFE का ये Robotic Vacuum Cleaner आपको sixteen thousand nine hundred ninety rupees में मिल जाएगा। और अगर आप अपने होम के लिए कोई और अप्लाइंसेस लेना चाहते हैं और उसके रिव्यू पढ़ना चाहते हैं, तो आप हमारी वेबसाइट टॉप होम अप्लाइंसेस पे चेक कर सकते हैं। उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। तो चलिए अब हम बात करते हैं हमारी Recommendation की। तो मुझे इन तीनों Robotic Vacuum Cleaner में से बेस्ट Eureka Forbes का three in one robotic vacuum cleaner लगा, क्योंकि आप इसमें मॉपिंग स्वीपिंग के साथ डिसइंफेक्ट कर सकते हैं अपने एरिया को with the help of dry suctioning और यूवी एक्शन। और साथ में आपको इसमें डिफरेंट मोड ऑफ क्लीनिंग के साथ पोस्ट वर्चुअल डेमो भी मिल रहा है, इसलिए मुझे ये सबसे बढ़िया लगा। पर अगर आपको ज़्यादा बैटरी लाइफ और ज़्यादा अच्छी सक्शनिंग वाला Robotic Vacuum Cleaner चाहिए तो आप ECOVACS का Deebot two in one robotic vacuum cleaner prefer कर सकते हैं।
इसमें आपको ज़्यादा अच्छी सक्शनिंग पावर भी मिलेगी और ये इंडियन होम्स के लिए भी बेस्ट है।
और आप इसे अपने फ़ोन से भी कनेक्ट कर सकते हैं।
बस मुझे इसमें ये कौन देखने को मिला कि आपको इसमें सर्विस सेंटर सिर्फ दिल्ली में मिल रहा है, बाकी जगह आपको इसके सर्विस सेंटर नहीं मिल रहे। आज की वीडियो में बस इतना ही। आई होप आपको हमारी वीडियो यूज़फुल लगी। सभी robotic vacuum cleaner के बाइंग लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। और अगर आपको हमारी वीडियो यूज़फुल लगी तो please like, share and subscribe my channel and press bell icon. और मैं मिलती हूँ आपको किसी नई वीडियो में किसी नए प्रोडक्ट के रिव्यू के साथ।